तो फाइनली आज के इस वीडियो में एक बहुत ही अच्छे अपडेट आप सभी को देने वाला हूं, जो कि इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड की तरफ से निकल कर सामने आ रहा है। यहां पर आप देख सकते हैं यंग प्रोफेशनल कोर्सेज को लॉन्च किया गया इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड की तरफ से, जिसमें कि सर्टिफिकेशन भी इंक्लूड है। पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस साइट पर मिल जाएगी, एक एक करके सारी बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं बेनिफिट्स के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सिक्स कैटेगरीज में कोर्सेज को लॉन्च किया गया है। कोर्सेज पाथ एंड सर्टिफिकेशन के अंदर आप देख सकते हैं सबसे पहले यंग पाइथन प्रोफेशनल की कोर्सेज है, जिसके अंदर आपको छह सात कोर्सेज यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद यंग जावा प्रोफेशनल की कोर्सेज है, यंग इंडस्ट्री बैंकिंग की कोर्सेज है। इसी तरह यहाँ पर छह कैटेगरी में कोर्सेज को लॉन्च किया गया है। एक एक करके बात करने वाले सारे कोर्सेज के बारे में। जैसे आप किसी भी कोर्सेज पे यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको व्यू लर्निंग रिसोर्सेज के बारे में बताया जाएगा। जिस जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उससे रिलेटेड सारे कोर्सेज यहाँ पर आ जाएंगे। कोर्सेज की अगर ड्यूरेशन देखें तो सारे कोर्सेज को मिला करके सेवन हंड्रेड सेवनटीन आवर्स की कंप्लीट कोर्सेज यहाँ पर होने वाली, जिसके अंदर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में डीप नॉलेज यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। और जो सबसे अच्छी बात है, कोई भी स्टूडेंट इसके लिए ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी ऐसी क्राइटेरिया नहीं है। सारी कोर्सेज आप देख सकते हैं बिगनर लेवल की यहाँ पर होने वाली है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं आपको इनरोल कैसे करना है। तो सिंपली लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। लिंक के थ्रू आप लोग इस साइट पर पहुंच जाइएगा, जहां पर आपको सबसे पहले लॉगिन के इस बटन पर क्लिक करना है। आपको लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप लोग डायरेक्ट गूगल के साथ भी यहां पर लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन मेरी यहां पर सजेशन ये रहेगी आप सभी को यहां पर नीचे रजिस्टर का एक टेक्स्ट दिख जाएगा, जिस पर आपको क्लिक करना है और मैनुअली यहां पर रजिस्ट्रेशन करना है, ताकि जो भी आपकी सर्टिफिकेशन में नेम आपकी है वो आपकी नाम यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर manually first name, last name, email ID और पासवर्ड को जनरेट करके आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो फाइनली लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आएगा, जहां पर आप देख सकते हैं पहले स्लाइडर में आपको यंग प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन सीरीज के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। यहां पर आपको जाकर के क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे एज अ रिजल्ट एक न्यू पेज खुलेगा, जिसके अंदर उस सर्टिफिकेशन यंग प्रोफेशनल कोर्सेज के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। जैसे कि how do I learn, कैसे आपको यहाँ पर सीखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन स्टेप यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले आपको किसी भी एक यंग प्रोफेशनल कोर्सेज को यहाँ पर चूज करना, जो कि सर्टिफिकेशन कोर्सेज होने वाली है। उसके बाद जो भी मॉड्यूल होगी, जो भी सीक्वेंस होगी, उस सारे मॉड्यूल को आपको यहाँ पर कंप्लीट करना होगा। उसके बाद लास्ट में अटेम्प्ट the certification के लिए आपको अटेम्प्ट करना होगा। एक छोटा सा क्विज यहाँ पर एग्जाम होता है जिसे आपको पास करनी होगी, सारे मॉड्यूल को अच्छे तरीके से कंप्लीट करनी होगी। उसके बाद आपको एक इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड की तरफ से वैल्यूएबल सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, जिसमें कि सर्टिफिकेशन आईडी या फिर क्यूआर कोड भी मेंशन किया हुआ रहेगा, जैसा कि इन्फोसिस के हर सर्टिफिकेशन कोर्सेज में मेंशन रहता है। तो फाइनली अब बात करते हैं एक एक करके सारे कोर्सेज के बारे में। कोर्स पाथ एंड सर्टिफिकेशन में आपको छह कैटेगरी यहाँ पर मिल जाएगी। जिस भी कैटेगरी में आपके इंटरेस्ट है, अगर आप लोग पाइथन के कोर्सेज करना चाहते हैं, जावा की कोर्सेज करना चाहते हैं, iot के कोर्सेज करना चाहते हैं या फिर कैपिटल मार्केटिंग की यहाँ पर कोर्सेज को करना चाहते हैं, अपनी चॉइस के हिसाब से आपसे आप किसी भी एक कोर्सेज को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें पाइथन के कोर्सेज की, जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया, आप देखेंगे यहाँ पर पाइथन कोर्सेज के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो मैंने आपको बताया सेवन सेवन हंड्रेड आवर से ज्यादा की ये कंप्लीट कोर्सेज होने वाली, जिसमें कि आपको डीप नॉलेज यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी।
इसी के साथ यहाँ पर व्यू लर्निंग रिसोर्सेज में आपको जाकर के क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका कोर्स यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको इस पर सिंपली यहाँ पर जाकर के क्लिक करना है। तो फाइनली क्लिक करने के बाद उस पार्टिकुलर कोर्सेज के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, जैसे कि लर्निंग प्रोग्रेस आप देख सकते हैं, इसे आपको 100% यहाँ पर कंप्लीट करना, उसके बाद ही आप सर्टिफिकेशन के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो पाएंगे। इसी के साथ सर्टिफिकेशन ऑफ कंप्लीशन भी यहाँ पर मेंशन किया गया, you earn a certificate of completion in this content. इस कंटेंट को कंप्लीट करने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। बात करें कोर्सेज बिल्कुल फ्री होने वाली है, सारी कोर्सेज बिल्कुल फ्री होने वाली है, बिगिनर लेवल की होने वाली है। अगर ओवरव्यू की बात करें तो क्या क्या चीजें आप यहाँ पर सिखाई सिखाई जाएगी आपको, आप देख सकते हैं टेबल ऑफ कंटेंट के अंदर पाइथन प्रोग्रामिंग से रिलेटेड जो भी सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर स्किल्स है वो सारे स्किल्स के बारे में आपको बताया जाएगा। कुछ असाइनमेंट भी आपको दिया जाएगा जिसे आपको यहाँ पर कंप्लीट करना होगा। तो ये टोटल कोर्सेज यहाँ पर पाइथन के बारे में आप देख सकते हैं, हर एक टॉपिक को यहाँ पर कवर किया गया है, डिबगिंग से लेकर टपल से लेकर के स्ट्रिंग से लेकर हर एक चीज आपको यहाँ पर बताया जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर लास्ट में एक असेसमेंट देना होगा, जिसके बाद आपके यहाँ पर पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगी। सो फाइनली उसी तरह यहाँ पर पाइथन फंडामेंटल पार्ट टू भी है, object oriented programming using Python, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्सेज है सारे स्टूडेंट के लिए जो लोग यहाँ पर कंप्यूटर साइंस के फील्ड से आते हैं। सब में आपको यहाँ पर कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जा रहा है, यहाँ पर इन्होंने साफ साफ मेंशन कर रखा है। इसी के साथ अगर बात करें इस कोर्सेज के अंदर आपको क्या क्या सिखाया जाएगा तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पाइथन से रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, जो कि आज के समय में आगे भी बहुत ही इंपॉर्टेंस यहाँ पर रखने वाली है। तो ये कोर्सेज को आपको जरूर ज्वाइन करनी चाहिए, ये कोर्सेज यहाँ पर बिल्कुल फ्री है। वहीं अगर बात करें यहाँ पर यंग प्रोफेशनल जावा कोर्सेज के बारे में तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 965 आवर्स की कंप्लीट कोर्सेज होने वाली है। आप सोच सकते हैं यहाँ पर लगभग 1000 घंटे की कोर्सेज है, इसमें आपको कंप्लीट डीप नॉलेज यहाँ पर पाइथन के बारे में, जावा के बारे में प्रोवाइड की जाएगी। अगर बात करें इसके अंदर कितनी कोर्सेज तो आप देख सकते हैं यहाँ पर छह सात कोर्सेज यहाँ पर अलग अलग मॉड्यूल है। आप यहाँ पर जैसे ही आगे बढ़ेंगे फॉरवर्ड के आइकन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर जावा से रिलेटेड बहुत सारे यहाँ पर कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि डाटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम से रिलेटेड कोर्सेज यहाँ पर मिल जाएंगे। Learn programming with Java and interactive with data structures के बारे में आपको बताया जाएगा। तो आप जिस भी कोर्सेज को करना चाहते हैं सारे कोर्सेज को आपको सीरीज में यहाँ पर कंप्लीट करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीशन ऑफ सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। टेबल ऑफ कंटेंट में आप जाकर के देख सकते हैं क्या सारी चीजें आपको यहाँ पर सिखाई जाएगी। तो बता दो आज इस प्लेटफॉर्म में इस कोर्सेज को यहाँ पर लॉन्च किया गया जो कि इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड की तरफ से यहाँ पर लॉन्च किया गया, जिसका नाम यंग प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन कोर्सेज यहाँ पर रखा गया, जिसके अंदर के बारे में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड कर दी। उसी तरह यहाँ पर और भी बहुत सारे कोर्सेज है। टोटल अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर 20 प्लस कोर्सेज आपको प्रोवाइड किए जाएंगे अलग अलग कैटेगरी में। अगर यंग iot के बारे में बात करें तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। सबका प्रोसेस बिल्कुल यहाँ पर सेम होने वाला है। आप देख सकते हैं internet of things foundation certification, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। लेकिन एक बात मैं आप सभी को यहाँ पर बता दूं, पिछले किसी भी कोर्सेज पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर सर्टिफिकेशन एट अ ग्लांस के अंदर नहीं लिखा गया था, तो मे बी ये पॉसिबल है आपको डायरेक्ट सर्टिफिकेशन यहाँ पर नहीं मिलेगा, पूरा आपको सीरीज को यहाँ पर कंप्लीट करना होगा। तो फाइनली अब बात करते हैं सर्टिफिकेशन आपको कैसे मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक आइकॉन मिल जाएगा जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर माई लर्निंग पे चले जाना है। जैसे आप यहाँ पर जाएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस भी कोर्सेज को आप यहाँ पर कंप्लीट कीजिएगा लास्ट में सर्टिफिकेट का ऑप्शन होगा। अगर उस उस कोर्सेज में सर्टिफिकेशन इंक्लूड होगी तो यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का आइकॉन भी दिख जाएगा, जिस पे क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर सर्टिफिकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो फाइनली यहाँ पर मैंने आपको यंग प्रोफेशनल कोर्सेज के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी। इनकेस अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो या फिर आपको सर्टिफिकेशन यहाँ पर इशू नहीं किया जाए या फिर सर्टिफिकेशन नहीं मिले, किसी भी इशू के लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे लास्ट में आपको हेल्प एंड कॉन्टैक्ट सेंटर में यहाँ पर जाकर के क्लिक करना। आप देख सकते हैं एक टेक्स्ट लिखा हुआ है लास्ट में, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे एक न्यू डैशबोर्ड खुलेगा जहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट अस के इस टेक्स्ट पर जाकर के क्लिक करना, जहाँ से आप यहाँ पर मेल भी कर सकते हैं। मेल करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑफिशियल मेल भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। बस आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है, अपने प्रॉब्लम को वहां पर आपको बताना है, जिससे जिसके बाद यहाँ पर तुरंत ही इनका रिप्लाई आता है, आपके प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर दिया जाएगा। तो इसी के साथ उम्मीद करूंगा आज की वीडियो आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।